हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि आरपीएससी और अधीनस्थ चयन बोर्ड के द्वारा लगभग लगभग सारी की सारी जो वैकेंसी थी उनको रद्द कर दी गई थी। दोबारा से दोस्तों नए सिरे से फॉर्म भरे जाएंगे, दोबारा से पद नए सर्जित करके। तो दोस्तों उन्हीं में से एक वैकेंसी है, वो है पुस्तकालय अध्यक्ष की, ठीक है। तो दोस्तों पुस्तकालय अध्यक्ष के पदों पर जो भर्ती की जा रही थी उसकी भी परीक्षा है वो रद्द कर दी गई थी, ठीक है। दोबारा नए सिरे से उसके फॉर्म कब भरे जाएंगे, क्या सिलेबस रहेगा, परीक्षा कब तक लगेगी, तो दोस्तों इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी लाइब्रेरियन भर्ती से संबंधित। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दोस्तों प्रेस जरूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो RSMSSB यानी कि Rajasthan staff selection board Jaipur, ठीक है, यानी कि दोस्तों राजस्थान अधीनस्थ चयन बोर्ड लाइब्रेरियन भर्ती 2019 syllabus and exam pattern Rajasthan पुस्तकालयाध्यक्ष वैकेंसी 2019, ठीक है। तो दोस्तों आज अपन इसमें बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों ये जो वैकेंसी का जो आयोजन है वो किसके द्वारा करवाया जाएगा, तो ये करवाया जाएगा राजस्थान अधीनस्थ चयन बोर्ड के द्वारा, ठीक है। तो चलो दोस्तों देखो, इसमें राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर द्वारा पुस्तकालय अध्यक्ष ग्रेड तृतीय के 700 पदों पर भर्ती का विज्ञापन 21 मई 2018 को जारी किया गया था। इसमें एमबीसी और ईडब्ल्यूएस आरक्षण को शामिल किए जाने के कारण इस भर्ती प्रक्रिया को स्थगित कर दिया गया था। अब दोस्तों लाइब्रेरियन भर्ती 2019 में इन 700 पदों में एमबीसी और ईडब्ल्यूएस आरक्षण को शामिल करके नया विज्ञापन जारी किया जाएगा। लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड भर्ती 2019 में पदों की संख्या है वो 700 से अधिक बढ़ाई जाएगी। यानी कि पहले तो दोस्तों इसमें 700 पद थे, लेकिन अब इसमें ईडब्ल्यूएस और एमबीसी को आरक्षण मिलने के कारण इनके पद हैं वो अलग से सर्जित किए जाएंगे। तो 700 से ज़्यादा दोस्तों इसमें लाइब्रेरियन के पदों पर यह भर्ती आयोजित करवाई जाएगी, ठीक है। दोस्तों कब करवाई जाएगी उसके बारे में आगे अपन बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे कि लाइब्रेरियन भर्ती 2019 नोटिफिकेशन कब जारी किया जाएगा, लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड भर्ती 2019 कितने पदों के कितने पदों के लिए आएगी, लाइब्रेरियन का फॉर्म भरने के लिए योग्यता, आयु, सिलेबस और इसका एग्ज़ाम पैटर्न है वो क्या रहेगा। साथ ही हम बात करेंगे लाइब्रेरियन का फॉर्म भरने के लिए हम लाइब्रेरियन का डिप्लोमा या डिग्री किस प्रकार कर सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दोस्तों राजस्थान अधीनस्थ चयन बोर्ड लाइब्रेरियन भर्ती 2019 के लिए बेस्ट बुक है वो कौन सी रहेगी। यहाँ हम लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड भर्ती 2019 को लेकर आपके सभी डाउट्स हैं वो क्लियर करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, अधिक जानकारी के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। ठीक है तो दोस्तों देखो, इसमें RSMSSB Librarian bharti 2019 का नोटिफिकेशन है वो कब जारी होगा। तो दोस्तों देखो, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग द्वारा 21 मई 2018 को 700 पदों पर राजस्थान पुस्तकालय वैकेंसी का विज्ञापन जारी किया था। ठीक है, 21 मई 2018 को। तो दोस्तों वैकेंसी 21 मई 2018 को आ चुकी थी, अब 2020 आने वाली है, काफ़ी लेट हो गया है चुनावों के चक्कर में। तो देखो, अब इस भर्ती में एमबीसी और ईडब्ल्यूएस आरक्षण के कारण अतिरिक्त 14% पदों को जोड़कर नया विज्ञापन जारी किया जाएगा। यानी कि दोस्तों अब देखो, इसमें लगभग 800 पदों पर दोस्तों ये भर्ती की जाएगी। 700 पद तो पहले से थे, अब इसमें 14% और जोड़ लो, 700 में अगर 14% अपन जोड़ते हैं तो दोस्तों लगभग 800 लगभग 800 पदों पर दोस्तों ये भर्ती जारी की जाएगी। ठीक है, और ये नए सिरे से फॉर्म चालू होंगे, तो जिन्होंने पहले फॉर्म भर रखा है उनको फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है, और अन्य लोग हैं जिन्होंने जिनकी डिग्री कंप्लीट हो चुकी है तो वो दोस्तों इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, इसमें अतिरिक्त इसके अतिरिक्त इसमें पदों की संख्या है वो बढ़ाई जा सकती है, क्योंकि राजस्थान में लाइब्रेरियन तृतीय के पद हैं वो काफ़ी खाली है। संभावित है कि सितंबर माह में लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड भर्ती 2019 का विज्ञापन जारी किया जा सकता है। तो दोस्तों इसका विज्ञापन है वो आपको सितंबर के तीसरे महीने में, ठीक है, सितंबर के तीसरे सॉरी तीसरे सप्ताह में आपको इसका नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा सितंबर के तीसरे महीने में। ठीक है, वहाँ दोस्तों सितंबर के तीसरे महीने में सॉरी तीसरे सप्ताह से इसके फॉर्म है वो चालू हो जाएंगे। ठीक है, इसकी एग्ज़ाम फीस है वो क्या रहेगी वो तो वो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। Exam fees general, EWS, OBC, ठीक है, इनकी फीस रहेगी साढ़े चार सौ रुपये। ठीक है, ओबीसी नॉन प्राइमरी लायर तीन सौ पचास रुपये इनकी फ़ीस रहेगी और S C S T reserve category इनकी रहेगी दोस्तों ढाई सौ रुपये, ठीक है। ये तो रहेगी दोस्तों इसमें फ़ीस। अब देखो, ऐसे वर्ग के अभ्यर्थी जिनके परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम हो, वे परीक्षा शुल्क का भुगतान ढाई सौ रुपये जमा करवा सकते हैं। यानी कि आप दोस्तों आपके परिवार की आय है अगर ढाई लाख रुपए से कम है, चाहे आप ओबीसी हो, चाहे आप जनरल से हो या ईडब्ल्यूएस से हो, तो दोस्तों जिनकी आय ढाई लाख रुपए से कम है वो दोस्तों दो सौ पचास रुपये फीस जमा करवा सकते हैं, ठीक है। तो इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है? तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की सबसे पहले अगर अपन बात करें तो विद्यार्थी है वो बारहवीं पास होना चाहिए, ठीक है। यानी कि विद्यार्थी है वो बारहवीं पास होना चाहिए। विद्यार्थी के पास पुस्तकालय विज्ञान में डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए, यानी कि विद्यार्थी के पास है वो पुस्तकालय विज्ञान में डिप्लोमा या डिग्री होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। बारहवीं पास होना चाहिए और डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। जो विद्यार्थी उपयुक्त शैक्षणिक अर्हता वाले ऐसे पाठ्यक्रम के अंतिम वर्ष में अध्ययन कर रहा है, यानी कि कोई फाइनल ईयर में अगर अध्ययन कर रहा है तो वह भी फॉर्म भर सकता है, परंतु उसे लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड भर्ती 2019 के लिखित एग्जाम से पहले अपनी योग्यता है वो पूरी करनी होगी, ठीक है। यानी कि एग्ज़ाम लगने से पहले दोस्तों आपकी एग्ज़ाम है वो कंप्लीट हो जानी चाहिए, ठीक है। ये दोस्तों इसमें फाइनल ईयर वालों के लिए थोड़ी विशेष छूट दी गई है, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों इसमें लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड भर्ती 2019 एज लिमिट। तो इसमें एज लिमिट की क्या होगी? तो देखो विद्यार्थी की आयु 18 वर्ष से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इसके अलावा आरक्षित वर्गों को नियमानुसार छूट दी गई है, ठीक है। 18 से 40 के मध्य तो दोस्तों इसका फॉर्म भर सकते हैं और जिनको आरक्षण मिला हुआ है उनको अलग से इसमें छूट दी गई है। अब देखो एग्जाम डेट, तो देखो इसकी एग्ज़ाम डेट है वो क्या रहेगी? तो इसकी एग्ज़ाम डेट दोस्तों लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड भर्ती 2019 के लिए संभावित एग्ज़ाम डेट फरवरी या मार्च 2020 में रह सकती है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारी वैकेंसी है जो चुनाव से पहले, जो पंचायती राज चुनाव है राजस्थान में, उनसे पहले करवाई जानी बहुत ज़रूरी है। जैसे पटवार हो गई, रीट हो गई, राजस्थान पुलिस हो गई, ये तीन वैकेंसी ऐसी हैं जिनको पंचायती राज चुनाव से पहले करवाना बहुत ही ज़रूरी है।
ठीक है दोस्तों, और इसकी जो एग्ज़ाम है वो दोस्तों पंचायती राज चुनाव के बाद में, यानी कि फरवरी या मार्च, ठीक है, इसमें इसकी एग्ज़ाम है वो आयोजित करवाई जाएगी राजस्थान अधीनस्थ चयन बोर्ड द्वारा। ठीक है, अब देखो इसके लिए आप डिप्लोमा कैसे करें, तो डिप्लोमा कैसे करें, तो इसके लिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि लाइब्रेरियन बेस्ट बुक, तो देखो इसमें सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर अपन बात करें तो इसमें राजस्थान इतिहास और राजस्थान ज्योग्राफी है। ठीक है, और राजस्थान इतिहास और ज्योग्राफी के नोट्स हैं वो आपको इस लाइब्रेरियन के Aaradhya RAS Academy पर मिल जाएंगे, तो आप दोस्तों यहाँ से वो नोट्स खरीद सकते हैं। ठीक है, और डिप्लोमा कैसे करें, तो डिप्लोमा की मैं बात करूं तो दोस्तों लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड भर्ती 2019 के लिए आप कोटा ओपन यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा या डिग्री दोनों में से कोई भी कर सकते हैं। डिप्लोमा और डिग्री का कोर्स एक साल का होता है। डिप्लोमा की फ़ीस लगभग छत्तीस सौ रुपये और डिग्री की फ़ीस लगभग आठ हज़ार रुपये है। यदि आप बारहवीं पास हैं तो डिप्लोमा कर सकते हैं। यदि आप ग्रेजुएट हैं तो पुस्तकालय विज्ञान में डिग्री कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल को विजिट कर सकते हैं। ठीक है, देखो लाइब्रेरियन भर्ती 2019 सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न, तो इसका सिलेबस और एग्जाम पैटर्न की अगर अपन बात करें तो दोस्तों क्या रहेगा इसका सिलेबस और एग्जाम पैटर्न, तो देखो subject part Rajasthan GK and Rajasthan geography, ये दोस्तों 100 नंबर की होगी। ठीक है, राजस्थान जीके और राजस्थान ज्योग्राफी, तो राजस्थान जीके के नोट्स आपको इतिहास के और कला संस्कृति के ये आपको मिल जाएंगे दोस्तों, एक सौ बीस रुपये के रहेगा इसमें। और राजस्थान ज्योग्राफी के भी दोस्तों एक सौ बीस रुपये का रहेगा इसमें, तो आप कमेंट करके आप खरीद सकते हैं। ठीक है, ये नोट्स बहुत ही शानदार हैं और 100 नंबर का पार्ट रहेगा दोस्तों ये। और आपका जो सब्जेक्ट है, ठीक है, तो उसमें देखो library and information science and basic knowledge of computer, ये दोस्तों 200 नंबर का पार्ट रहेगा। तो ये तो आपका सब्जेक्ट का है, आप ये सब्जेक्ट के अनुसार इसको पढ़ सकते हैं। टोटल दोस्तों इसमें 300 नंबर का होगा, तो जिसमें सबसे ज़्यादा मेन चीज़ रहेगी राजस्थान जीके और राजस्थान ज्योग्राफी। अगर आप इसमें नंबर कवर कर लेते हैं, ठीक है, तो आपका सिलेक्शन है वो कोई नहीं रोक सकता। तीन घंटे का दोस्तों ये पेपर होगा। ठीक है, तो दोस्तों देखो लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड भर्ती परीक्षा पत, प्रश्न पत्र 300 नंबर का होता है, जिसमें आपको तीन घंटे का समय दिया जाता है। परीक्षा में न्यूनतम 40 प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक बटा तीन भाग नेगेटिव मार्किंग की जाती है। ठीक है, और दोस्तों राजस्थान जी के अगर आपका अच्छा कवर है तो आप इसको आसानी से ये नौकरी है ये पा सकते हैं। और इसकी एग्ज़ाम है वो मैंने आपको बता दी है कि फरवरी मार्च 2020 में इसकी एग्ज़ाम लगेगी। फॉर्म है वो दोस्तों सितंबर महीने के तीसरे सप्ताह के अंदर इसके फॉर्म है वो चालू हो जाएंगे। तो दोस्तों ये Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल पर आपको ये जानकारी दी गई है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।